हेलो फ्रेंड, 15 अगस्त की हमारी तरफ से सभी दोस्तों को हार्दिक बधाइयाँ और शुभकामनाएँ। आज इसी बीच हम लेकर के आपके सामने आए हैं स्कूली dress ki cutting, full pant ki cutting हम आपको दिखाएंगे इस वीडियो में और खूब बेहतरीन अच्छी तरीके से समझाएंगे। हम आपको ये छोटे बच्चे की पैंट की कटिंग बताएंगे, यानी 8-9 साल बच्चे की किस प्रकार से पैंट की कटिंग करते हैं, इसके बारे में हम फुल जानकारी आपको देंगे। तो इसी बीच हम दोस्तों सभी लोगों से कहना चाहते हैं, अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए, क्योंकि मैं आपको नई नई डिजाइनें, नए नए तरीके, लेडीज़ जेंट्स हर चीज़ की कटिंग आपको दिखाएंगे और सिलाई करके भी बताएंगे। तो ये हमारा कपड़ा, ये एक दस कपड़ा है, इसमें हम बड़ी भी पैंट निकाल सकते हैं, क्योंकि बच्चे की ये कटिंग है तो एक मीटर या नब्बे सेंटीमीटर कपड़ा लगता है बच्चे में। तो फ़िलहाल एक दस है, कोई दिक्कत नहीं, इसमें तब भी निकलेगा, कपड़ा थोड़ा बच जाएगा। तो इसी बीच हम इस प्रकार से कपड़े को डबल फोल्ड करके इस हिसाब से अपनी तरफ ये किनारी इस हिसाब से बिछा लेंगे अच्छे तरीके से। तो हम सबसे पहले आपको नाप के बारे में बता देते हैं, जो आपको स्क्रीन पे दिखेगी आप उसको देख सकते हैं। 26 इंच लंबाई है, 23 इंच कमर है, 30 इंच हिप है, 12 इंच मोहरी है, 16 इंच रान है। इसी के हिसाब से हमको कटिंग करना है। आप अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। नाप के बारे में हम फिर से आपको बता देते हैं। 26 इंच लंबाई, 23 इंच कमर, 30 इंच हिप और 12 इंच मोहरी और 16 इंच रान यानी जांघ। तो इसी हिसाब से हमको कटिंग करना है। तो हम सबसे पहले ऊपर की मार्किंग करेंगे, जिससे हमारा कपड़ा सूधा रहे, इस कारण से ऊपर वाली मार्किंग कर लेते हैं। तो हम अब लंबाई की तरफ चल रहे हैं। लंबाई हमने आपको बताया 26 इंच लंबाई है। तो इस प्रकार से आधा इंच ऊपर निकाल देंगे हम, और निकालने के बाद में हम आधा इंच ऊपर निकाल दिया है और यहाँ पे 26 इंच का निशान लगा देंगे। ये 26 इंच का लग गया। अब यहाँ पे 2 इंच दबाव के लिए ले लेंगे, तो ये हमारा 28 इंच हो गया। अब इसकी लटक हम गिराएंगे। 23 इंच कमर है।
तो इसका सवा छः सवा छः हुआ तो सवा छः ये साढ़े आठ हमने इसको हटा देंगे क्योंकि डेढ़ इंची लेना है तो यहाँ पे सवा आठ रखेंगे हम इस प्रकार से। सवा आठ पे हमने, ये वाला हमारा गलत है, सवा आठ पे ऊपर से आधा इंच निकाल करके सवा आठ पे लगाया हुआ है हमने निशान। अब इसके हम घुटने का निशान लगाएंगे। घुटना हम लगाएंगे चौदह इंच पे, तो इस प्रकार से चौदह इंच पे निशान लगा दिया है। अब ये हम मार्किंग कर लेंगे जो हमने निशान लगाए हुए हैं इस प्रकार से। अब इस प्रकार से हमने मार्किंग कर लिया है। अब इसके बाद में हम किनारे निकाल देंगे, तब रान का निशान लगाएंगे। रान हमारी सोलह इंच है, तो सोलह इंच है तो एक इंची हम दबाव लेंगे। सोलह इंच हमारी रान है, आठ दूनी सोलह, तो यहाँ पे नौ इंच इस प्रकार से रखेंगे हम। नौ इंच, एक इंची दबाव ले लेंगे तो ये हम नौ इंच हो जाएगा। तो यहाँ पे नौ इंच का निशान, सोलह इंच रान है तो हम यहाँ पे इस प्रकार से नौ इंच पे निशान लगा देंगे। और इसके बाद में नौ का हम आधा जब करेंगे तो साढ़े चार, तो ये साढ़े चार हो गया। अब इसके बाद में हम डेढ़ इंची इस प्रकार से फलाई का निशान लगा देंगे। अब इसके बाद में ये घुटना हमारा है तो यहाँ से हम डेढ़ इंची कम कर देंगे नौ इंच को, तो साढ़े सात हमारा रह जाएगा। तो सबसे पहले बीच का निशान लगाते हैं, किनारे निकाल दिया है इस प्रकार से। बीच का निशान साढ़े चार लगाने के बाद में हम अब साढ़े सात पे निशान लगाएंगे हम। तो साढ़े सात का आधा हुआ पौने चार, यानी चार से दो सूत कम। चार से जब दो सूत कम रखेंगे तो ये हो जाएगा हमारा साढ़े सात। तो इस प्रकार से निशान लगा लेंगे हम। अब आ जाते हैं, किनारे निकाल दिया है। अब यहाँ पे साढ़े चार पहले निशान लगा लेंगे। मोहरी हमारी बारह इंच है, तो बारह यानी तीन दुना छः और छः दुनी बारह, तो तीन इधर और छः इधर, तीन और तीन दुना छः, छः दुनी बारह, ये हमारी मोहरी हो जाएंगी। अब इसके बाद में हम कमर की तरफ आते हैं, तो यहाँ किनारे निकाल देंगे, तो हम बीच का निशान लगाएंगे साढ़े चार। ये सॉरी ये गलत लग गया निशान, ये हमारा ख़राब है क्योंकि ये पाँच लग गया है, लेकिन साढ़े चार लगाना है, तो इस प्रकार से साढ़े चार लगा लिया है। अब हम कमर का निशान लगाते हैं, तो तेईस इंच कमर है, तो यहाँ चौबीस के हिसाब से छः चौक चौबीस आता है, तो हम यहाँ एक इंची दबाव ले लेंगे, तो यहाँ पे हम सात सात इंच पे निशान लगा देंगे। आप पौने सात पे भी लगा सकते हैं, फिलहाल हमने सात इंच पे निशान लगाया हुआ है इस प्रकार से। अब इसको हम मार्किंग करते हैं।
इस प्रकार से हमने पैंट की मार्किंग की है। अब इसके बाद में पॉकेट का यहाँ पे निशान लगाएंगे। ये लमसम दो इंच लिया है और नीचे सात इंच। अब इसको हम गोलाई कर देंगे। ये फलाई है हमारी, यानी चैन लगेगी यहाँ से। इस प्रकार से गोलाई कर दिया है। अब इसके बाद में हम यहाँ पे पौन इंच इस प्रकार से डाउन कर देते हैं। अब ये मार्किंग हो चुकी है हमारी पैंट की फ्रंट पल्ला की। अब यहाँ पे हम कमर लिख देते हैं। यहाँ कमर लिखेंगे हम तेईस इंच। ये तेईस इंच कमर इस प्रकार से लिख दिया है, तेईस इंच कमर। अब इसके बाद में हम इसको कटिंग करते हैं, फिर हम आपको बैक पल्ला की कटिंग बताते हैं किस प्रकार से करना है। ये हमारा फ्रंट पल्ले की कटिंग मार्किंग हो चुकी है, इसकी कटिंग करने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमें कटिंग करना है। पहले हम इसको चेक कर लेंगे, बराबर कर लेंगे। अगर उन्नीस बीस है इसको सही कर सकते हैं किनारी, इस हिसाब से बराबर रखना है हमें। अब इसको सही कर लेते हैं इस प्रकार से। अब इसको हम कटिंग करते हैं, क्योंकि कभी भी है कपड़ा देख लेना ज़रूरी होता है। हो सकता है नीचे की किनारी हमारी दब सकती है और जिससे हमारा नुकसान हो सकता है। इसी कारण से आप अच्छी तरीके से देख लें तब कटिंग करें। कहावत कही गई है दोस्तों, क्योंकि सिलाई आपको रहम कर सकती है पर कटिंग नहीं। कटिंग होने के बाद में आप डिज़ाइन ही डाल सकते हो, इसके बाद में आप कुछ नहीं कर सकते हैं। इसी कारण से हमने बताया कि अच्छी तरीके से कटिंग करने के पहले नाप जोख और कपड़ा बराबर देख लेना ही ज़रूरी होता है। अब आपको बैक पल्ला की कटिंग बताते हैं। इस प्रकार से कपड़े को बिछा लेंगे हम, अपनी तरफ कर लेंगे।
अब ये हमारा बिछ चुका है। अब इस पे हम सामना इस हिसाब से रख लेते हैं। अब हम दबाव बैक पल्ला में लेते हैं। सामने का पल्ला हमारा फिटिंग कटता है तो हम दबाव बैक पल्ला में लेते हैं। तो सबसे पहले हम मोहरी की तरफ से चलते यहाँ पे एक इंची का लेंगे दबाव, फिर घुटने पे हम डेढ़ इंची का ले लेंगे और यहाँ पे हम ढाई इंच का ले लेंगे इस प्रकार से। अब इसके बाद में यहाँ पे डेढ़ इंची इस हिसाब से उठा लेंगे हम। अब इसको मार्किंग करते हैं। पहले हम डेढ़ इंची वाली कर लेते हैं इस प्रकार से। अब इधर की मार्किंग हम कर लेते हैं। जिस हिसाब से सामने पल्ले में किया था उसी हिसाब से करना है हमें। अब ये हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब हम कमर का निशान लगाएंगे सात इंच। सात इंच हमने लगाया हुआ था तो इस प्रकार से सात इंच का यहाँ पर भी निशान लगा लेंगे हम। और दो इंच दबाव के लिए ले लेंगे तो यहाँ पे नौ इंच हो जाएगा। इस प्रकार से लगा लिया। अब यहाँ पे हिप तीस इंच हिप है यानी साढ़े सात, तो यहाँ पे डेढ़ इंची बढ़ा लेंगे तो नौ इंच पे हम निशान लगा देंगे। हिप का जब भी हम निशान लगाते हैं तो डेढ़ इंची लूजिंग दे देते हैं। अब इस प्रकार से ये मार्किंग कर लिया। अब इसको भी इस प्रकार से कर लेंगे और पहले वाली जो मार्किंग की थी इसको हम लमसम आधा इंच और ये लमसम एक, एक या दो सूत। अब ये हम बैक पल्ला की भी मार्किंग कर दिया है। अब इसको भी कटिंग करते हैं। अब ये हमने आपको तेईस इंच कमर की पैंट की कटिंग स्कूली बच्चे की आपको दिखाया हुआ है। इसी प्रकार से आप स्कूली बच्चे या कोई भी बड़ी हो या छोटी हो, हर तरीके से आप पैंट की कटिंग कर सकते हैं। इसी प्रकार से thank you दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट आप ज़रूर कर दें, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं, बड़े-बड़े वीडियो हैं। Thank you दोस्तों।